केंद्र और राज्य सरकार के बाद आज Jaisalmer की जो शहर की सरकार है उन्होंने भी अपना बजट पेश कर दिया है। करीब तीन सौ करोड़ रुपए का पिटारा आज जो है सभापति हरिवल्लभ कल्ला जी ने खोल दिया है। आइए उनसे विशेष बातचीत करते हैं, इस बजट में क्या कुछ खास रहा और पर्यटन को लेकर क्या कुछ विशेष रहेगा।
Jaisalmer नगर परिषद का तकरीबन दो सौ छियानवे करोड़ रुपए का बजट आज पारित हुआ है और मैं ये सोचता हूँ कि ये जो बजट है वो Jaisalmer शहर के पर्यटन के विकास के लिए एक मील का पत्थर साबित होगा, क्योंकि हमारा शहर स्वच्छ होगा, साफ होगा, सुंदर होगा और अच्छी आकर्षक यहाँ पे जब पार्क होंगे तभी Jaisalmer शहर का पर्यटन विकसित हो पाएगा। उसी भावना को देखते हुए ये पूर्ण ये जो बजट है वो पूर्णतः उस पर फोकस किया गया है और निश्चित रूप से Jaisalmer की जनता को और आने वाले पर्यटकों को इसका लाभ मिलेगा।
कितने रुपए का ये बजट जो है वो पेश किया गया और इससे क्या क्या विकास के पंख लगेंगे और Jaisalmer को?
दो सौ पचानवे पॉइंट इकहत्तर करोड़ रुपए का ये बजट पारित किया गया है और मैं सोचता हूं कि आने वाला समय जो होगा वो बाकायदा एक मील का पत्थर साबित होगा। लिखा जाएगा स्वर्णिम अक्षरों में कि Jaisalmer में विकास कार्य हुआ है और वो वर्षों तक उसकी गूंज रहेगी।
ये थे सभापति हरिवल्लभ कल्ला जो कि इस बजट को Jaisalmer का मील का पत्थर कह रहे हैं। वहीं नेता प्रतिपक्ष विक्रम सिंह जी हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। इस बजट से क्या आप संतुष्ट है और आग क्या वो कमी है जो इस बजट में रह गई?
मैं ये कहता हूँ जो दो दो सौ पचानवे करोड़ का बता रहे हैं सभापति जी जी, तो मैं ये कह रहा हूँ जो मूल सुविधा है हमारे यहाँ जो Jaisalmer जिले वासियों के लिए, उसमें क्या है? मुझे तो नहीं लग रहा क्या, चाहे कोई भी पार्क हो, चाहे कोई कॉलोनी हो, उसमें मुझे नहीं लग रहा है कि उसमें रोड वगैरह उस मुद्दों पे हम तो संतुष्ट नहीं है। कहाँ खर्च किया, हमारे को तो नहीं लगा कहाँ खर्च।
आपका एक मुख्य मुद्दा था महारावल जैसल सिंह जी की मूर्ति, उस पर क्या निर्णय लिया?
वो तो हम कब से उठा रहे हैं, क्योंकि जो Jaisalmer का महारावल जैसल ने Jaisalmer बसाया, महारावल जैसल जी की यहाँ मूर्ति नहीं है तो हमारे लिए शर्म की बात है। इसमें इससे बड़ी क्या होगी? अगर यहाँ के जो महाराजा थे गिरधर सिंह जी, वो अगर जब पाकिस्तान के साथ साइन कर लेते उस टाइम, तो अभी हम पाकिस्तान में होते, वहाँ भीख मांगते कटोरा लेके, सीधी सी बात है। तो आज इस शहर में जो महापुरुषों ने जो शहर बसाया उनके नाम से कोई मूर्ति स्थापना ही नहीं है, तो ये हमारे इससे बड़ी शर्म की बात क्या होगी।
तो प्रतिपक्ष नेता विक्रम सिंह जी वो लगातार जो है आरोप लगा रहे हैं इस बजट को लेकर, वहीं सभापति जी इसे मील का पत्थर साबित करने पर कह रहे हैं। हालांकि ये आने वाले वर्ष में मालूम पड़ेगा कि ये बजट धरातल पर कितना सही साबित होता है। पंजाब केसरी टीवी के लिए Jaisalmer से गणपत दैया।